तो आज हम आपको आयन इलेक्टरान विदी और आपसी का संख्या विदी के द्वारा जो केमिकल समीक्वेशन होती हैं उनको संथुलित कैसे करते हैं उस पर यह आपको वीडियो आपको दिया जा रहा है जैसा कि आपके कमेंट्स में आया भी था या एक वीडियो इस पर बना संथुलित कैसे करते हैं तो सबसे पहले हमें रासायनिक समीक्रण संथुलित कैसे करते हैं तो सबसे पहली जो विदी है इसके आपकी दो विदिया होती है एक होती है आयन इलेक्टरान विदी और दूसरी होती है आक्सी करन संख्या विदी तो सबसे पहले हम जानते हैं आय इसके द्वारा समीकरण संतुलित करने के कुछ नियम है उनमें से सबसे पहला नियम क्या होता है कि जैसे कोई भी समीकरण दी गई है अब बोल देगा इस समीकरण को बहुत इंपॉर्डेंट रियक्शन है कई बार यूपी गोर्ड में आ चुकी है इस सबसे पहले हम जानेंगे कि आई अलेक्शन बीदी दौरा संतुलित किजिए किसे करते हैं इसमें पहला नियम जो होता है कि सर्व प्रताम हमें कि दो अरध आयनिक समीकरण बनाना होता इसके लिए हमें दो चीज़ें अवी बतानी पढ़ेंगी कि आपको क्योई भी रासाजर्णिक समीकरण दी है तो उसमें हमें आकसी करण क्या है अपचेयत या रिडक्सन क्या है इसके बारे मैंना चीए तो जब भी किसी तक्तु की आक्सी करण संख्या में व्रधी हो रही हो यानि आक्सी करण संख्या में बढ़ोत्री हो रही हो तो वो आपकी अपग्रिया जो होती है आपकी आक्सी डेशन की होती है अगर किसी तक्तु की आक्सी करण संख्या में कमी हो रही है तो वो अपक्रिया आपकी अपचयन यानी reduction की होती है तो अब हम यहीं पर देख लें कि अगर यह I2 है जैसा कि पिछले वीडियो में हमने आक्सीकर संख्या निकालना कैसे निकालते हैं यह बताया था तो यह I2 है तो इसकी आक्सीकर संख्या कितनी होगी जीरो हो जाएगी अब I very minus दिया है तो यहां पर अगर I1 की निकालेगे तो पलस पाइगी तो जीरो से क्या हUNGई प्लस की 5 तो यह क्या हो गई अपक्रिया आक्सी करण और यह जीरो से यहां में माइनस आफेस लगा है तो इसकी आक्सिकल संजय क्या हो जाएगी माइनस का 1 इसकी हो गई प्लस की 5 तो 0 से प्लस 5 और 0 से माइनस 1 तो यह हमें समझ में आ गया कि इस अभिक्रिया में आक्सिकरण और अप्चियन दोनों अभिक्रिया हो रही है तो पहला नियम जो था कि सब से पहले क्या करते हैं कि हम दो अर्ध आयनिक समीकरण बनाते हैं कुल मिला करके अर्ध आयनिक समीकरण बनाने के लिए क्या करते हैं कि हम एक आपकी समीकरण निकालेंगे कि आपसिकरण की हो और एक आपकी अप्चियन की हो तो हमने एक समिक्राण निकाली I2 is equal to IO3 minus और दूसरी reaction निकली I2 is equal to I minus तो ये पहला आपका नियम हो गया कि दो आपकी समिक्राण बन करके आ गए इसको हम समिक्राण 1 डाल दे और इसको समिक्राण नमबर 2 तो ये आपकी 2 समिक्राण बन गए इसके परशार Ion Electron विधी में क्या करते हैं इस सबसे पहले हम ये देखते हैं कि जो परमाण होते हैं उनको हम बराबर करते हैं परमाण को बराबर करने के लिए हम दो बातों का ध्यान लगते हैं और oxygen और hydrogen को सबसे बाद में balance करेंगे संदूरिद करेंगे उसके पहले जितने भी अन्य परमाण हो अब जैसे कही सब्ख्रिया में केवल आपका Iodine ही है तो यहां पर Iodine कितने हैं दो यहां जितने हैं एक तो यहां भी दो होने चाहिए तो हमने यहां पर दो कर दिए इसी प्रकार यहां भी देखें तो इस पर भी आपके दो आयोडीन है यहां पर यहां भी दो आयोडीन कर दिये तो सबसे पहले हम परमाडू बराबर करते हैं परमाडू के बाद हम क्या करते हैं कि फिर हम ऑक्सीजन परमाडू को बैलेंस करते हैं आक्सीजन परमाडू को बैलंस करने के लिए क्या करते हैं जितने आक्सीजन परमाडू कम हो जिस और उतने ही H2O अर्थात जल के यड़ जोड़ देते हैं अब यहां पर जैसे देखें तो टू त्रीजा शिक्स यानि शिक्स च्छय आक्सिजन परमाड़ होएं यहां पर एक भी नहीं है तो दूसरी और उतने ही H2O अर्फाद क्या करते हैं 6 H2O यह जोड़ दिया दिया तो परमाड़ बराबर किये उसके बाद आक्सिजन परमाडर करने के लिए यहां पर देखें कितने हैं 12 और इह तरके ब्राबर होएं जब इतनी प्रक्रिया हमारी हो जाएगी तो उसके परशात फीम आक्सी करण और अप्चेल ढगते हूं तो जैसा कि हम पहले ही बता दिए कि यह अविक्रिया आपकी कहें कि है आक्सिलेशन की और यह अविक्रिया आपकी है डिड़क्शन की यह हम इसलिए छाटते हैं क्योंकि इन में जो आवेस लगे हैं इन आवेसों को भी बराबर करना होता है तो यदि अब ग्रिया आक्सी करण की हो तो उतने ही इलेक्टरान दाइं और जोड़ करके आवेज बराबर करते हैं तो अब यहां पर देखिए यह आक्सी करण की प्रक्रिया है यहां पर दो माइनस के आवेज है और प्लस के कितनी हो गए बारा तो total रिण आवेस यानि इसको balance करना है कि धन और रिण बराबर हो जाए तो 2-A प्लस के 12 तो माइनस कितने सही है हमें 10 सही है तो हम यही पर क्या करते हैं 10 electron यही पर जोड़ दिया तो आवेस बराबर हो गए तो कुल मिलाकर कि यह जो reaction हमारी बनी तो 2-I-O 3-12-S-10 electron अब यहाँ पर यह हमारी समीकर्ण संदुलित हो चुकी है अब हम दूसरे समीकर्ण पर जाते हैं तो यहाँ पर केवल आपके iodine ही है तो यहाँ पर 2 iodine हमने balance कर दिया अब यह अपचेन की है तो यहाँ पर कितने आवेस हैं 2- के तो उतने electron हम दूसरी यह और 2- तो आपसी करण की प्रक्रिया में दाई और यह और यह जोड़कर आवेस बरावर करते हैं तो अब जब आवेस बरावर हो जाएं तो अब हम दोनों समीकर्णों में compare तुलना करते हैं कि किस समीकर्ण में कितने electronों की कमी है तो यहाँ पर 10 एलेक्टरान हैं, यहाँ पर 2 एलेक्टरान हैं तो हम इन को बराबर करने के लिए, इन आव एलेक्टरानों को बराबर करने के लिए ऐसी संख्या का गुणा कराएंगे, जिससे एलेक्टरान बराबर हो जाएं तो यहाँ पर 10 है अगर हम यहाँ पर 5 का गुणा करा दें तो 10 लेक्राण यहाँ भी हो जाएगे तो हम लिखेंगे समी करण 1 में एक का तधा समी करण 2 में समी करण 2 में 5 का गुणा कराने पर तो अब हम इसमें गुड़ा करा देंगे तो इसमें तो आपको कोई परिवर्तन नहीं होगा जियोगत्यों आ जाएगा क्योंकि एक का गुड़ा है तो हो जाएगा 6H2O plus I2 is equal to 2IO3 minus plus 12H plus plus 10 electron इसके बाद समीकर नमबर 2 में 5 का गुड़ा कराये गया तो यहाँ पर हो जाएगा 10 electron plus 5I2 is equal to 10I minus जब यह प्रक्रिया हो जाएगा तो इन दोनों समीकरणों को हम जोड़ देते हैं तो जब जोड़ने पर तो आपको मालूम होगा दाया पच्छ बाया पच्छ से कड़ जाएगा यहाँ पर 10 electron है यहाँ भी 10 electron है बाकी और कुछ अभी कट नहीं रहा है तो हम इनको जोड़के लिख देंगे तो 5I2 और एक यह I2 कितना हो गया 6I2 प्लस यह क्या वच्छा 6H2 is equal to अब हम देखेंगे 10I minus प्लस 2IO3 minus प्लस 12H प्लस यह रियक्षन आपके निकलती है इस पर आखरी जो नियम है जैसा कि अभी आपने बताया इससाब से पहले दो समीकण आप समीकण बनाते हैं तो आक्षीक नप्चन के अदार प्र अक्षीक नाप्चन पर इसके बाद पर माडू बरावर करते हैं पर माडू बरावर करने के परहाए उप्लस पर अइंद जोड़ देते हैं इसके परचात आवेज बरावर करते हैं, फिर समीकड़ों को जोड करके ये समीकड़ बना लिया, अब हम देखेंगे कि यहाँ पर ये जो समीकड़ हमाली कह रही थी, यह कह रही है कि यहाँ पर H2 होना चाहिए, यहाँ पर वह हमारा उटा आ रहा है, तो इसके लिए क्या होता है, ये अबक जके दिैंगे हज्ट दे रहा है तो हैं हा इस पर उतनी ही ओ होएच जितने एच प्लस होंगे उतने ही हड्राकसिल हैं दोनों ब्लॉड जोड देंगे तो यहाँ पर 12 ह साथ है तो हमने यहां पर 12 ओ लड़ दिय Depart आध रहा हैं और 12 H plus और 12 O S दोनों मिलकर क्या बना लिए 12 H2 O तो यह आपको यहाँ सचला जाएगा अब बचा क्या 12 H2 O तो यह 12 H2 O यहाँ पर 6 है तो यह cancel हो जाएगा यहाँ पर कितना बचेगा 6 H2 O अब reaction हमारी निकल के आएगी 6 I2 plus 12 O H minus is equal to 10 I minus plus 2 I O 3 minus plus 6 H2 O तो यह होता है आपके सामान नियम है आयन लेक्टरान विधी के दुआरा रासाइनिक समीकर संत्लित करने के नियम यह वीडियो आपको कैसा लगा अभी हमें एक एक जामपल और लेते हैं उसको भी बैलेंस करके देखते हैं जैसे लिखा है माली दिये Cu plus HNO3 is equal to Cu NO3 का बोल ट्वाइड plus NO2 plus H2O अब इसको आप कह सकते हैं कि आयन लेक्टरान विधी के दुआरा कैसे बैलेंस करेंगे तो हमने जैसा की पहला नियम सीदे से आ जाते हैं वहीं पर तो सबसे पहले दो अट्र समीकर्ण बनाते हैं तो यहां पर अगर देखें तो यह Cu इसकी Oxidation और Reduction देख लें तो तुरंत आपकी दो समीकर्ण निकल के आ जाएगी कि कौन से समीकर्ण को लेनी है तो एक आपका Cu से CuNO3 का होल्टवाइज हो रहा है अर्थार NO3 Nitrate की Oxidation नमबर कितनी होती है? माइनस 1 तो यह हो जाएगा आपका प्लस 2 अर्था 0 से प्लस 2 तो यह अभिया हो गई Oxidation की तो यह हो गए आपका Oxidation और जो दूसरी होएगी HNO3 अगर Nitrogen की यहाप यह आपकी Oxidation नमबर देखें तो आपकी प्लस 5 आएगी और यह NO2 में कर देखें तो यहापे प्लस 4 आएगी तो यह आपका प्लस 5 से प्लस 4 अर्थार रिड़क्शन तो यह दो अग्रियाएं आपकी निकल की यही पर आगी तो वह हमको लिख लेना है तो एक Cu is equal to Cu NO3 का hold twice और दूसरी रियक्शन जो बनी है हमकी HNO3 is equal to NO2 तो अब हम देखेंगे तो आएंग एलेक्ट्रान विधी की द्वारा कैसे इसको बैलेंस करते हैं तो हम सबसे पहले क्या देखते हैं कि जैसे यहाँ पर आपका Cu है लेकिन यहाँ पर हमें nitrogen भी लाना है तो इसके लिए यही पर हम HNO3 को भी add करना होता तो एक reaction बनेगी Cu plus HNO3 is equal to Cu NO3 का hold twice और दूसरी आपकी हो गई HNO3 is equal to NO2 अब हम सबसे पहले क्या देखेंगे परवाड़ों बराबर करेंगे तो यहाँ पर एक कापर है यहाँ भी एक कापर है अब यहाँ पर oxygen के अलावा कौन सब परवाड़ों है nitrogen तो यहाँ पर nitrogen कितने हैं दो यहाँ पर कितने हैं एक तो यहाँ भी हम क्या कर देंगे दो कर दिए अब हम देखेंगे oxygen और hydrogen तो यहां पर अगर देखें तो 2,366 oxygen है यहां भी 2,366 यानि 6 oxygen अब क्या बचा hydrogen तो यहां पर 2 hydrogen है तो यहां पर hydrogen की कमी है तो उतने ही दूसरी और H plus जोड़ देते हैं तो अब यह 2H plus हो गया इसके परश्याद क्या करेंगे हम यह देखेंगे कि oxidation है यह पहले ही बता चुके यह हम क्रियाक में किसकी हुई तो जब oxidation की हो तो आयन बराबर करने के लिए आवेस बराबर करने के लिए अब यहां पर plus कितने हैं आपके 2 plus हैं तो उतने ही इलेक्टरान दाइयों यह हमारा दाया पच्छ हुआ तो दाइयों हम उतने ही इलेक्टरान जोड़ करके यह balance कर रहते हैं तो यह आपका पहला समीकर balance हो गया इसके बाद अब दूसरे पर आजाते हैं यहां पर एक nitrogen यहां भी एक nitrogen यहां पर oxygen तीन हैं यहां पर कितने हैं दो तो उतने ही H2O तो एक की कमी है तो यहां पर हम H2O जोड़ देंगे इसके पक्षाद देखेंगे तो यहां पर आपके oxygen बराबर हम hydrogen देखें तो यहां पर एक hydrogen है यहां पर दो है तो एक hydrogen यहां कब है तो यहां पर उतने ही हम यह प्लस कर देंगे अब आवेज देखेंगे तो यहां पर यहां किस की प्रकार की है deduction की तो deduction में क्या होता है deduction में हम electron यह आवेज होते हैं आपको बाई और जोड़ने होते हैं तो बाया पाची कौन सा हुआ यह तो यहां पर प्लस कितने हैं? उतने ही इलेक्टरान यहां पर जोड़ दिये अब यहां पर आपके एक इलेक्टरान है यहां पर आपके दो इलेक्टरान है तो हम क्या करेंगे यहां पर हम दो का गुणा करा दे उपर वाले में एक का गुणा करा दे उसमें समीकरण एक में एक का तथा समी करण दो में दो का गुणा कराने पर तो जब इसमें एक का गुणा कराएंगे तो यही आड़ आएगा नीचे में दो का गुणा कराएंगे तो यह हो जाएगा तो एलेक्टरान प्लस टू एच प्लस प्लस टू एच एन ओ थिरी इज इक्वल तू तू यह एन ओ टू प्लस टू एच टू ओ अब इस दोनों समी करणों को क्या करेंगे जोड देंगे लिख देंगे जोडने पर जब जोडेंगे तो क्या होगा यह दाइअ प्लस दो एलेक्टरान यहां है यह दाइं न हिदर है कर जाएंगे यह टू एच प्लस है यह टू एच प्लस कर जाएंगे इसके पस्षाद अब हम इसको जोड़ दें तो क्या बनेगा Cu प्लस दो और दो चार 4 HNO3 is equal to Cu NO3 का whole twice प्लस 2 NO2 प्लस 2 H2O तो यह आपके समीकर जो है बैलेंस होके आ गई तो अब हम इसमें लाश्ट में यह भी देख लेते हैं कि यहाँ पर जितने परमाणवी अतत्तों है उतने ही यहाँ दोनों और बराबर होने चाहिए अब यहाँ पर एक copper है यहाँ पर अगर देखे तो nitrogen कितने हैं 2 यह है और 2 यह है Chalp कि आट कैसे चाहरल शेग्सफिजन यहाँ पर फोरचिजा 12 है तो यहां भी पूथरी जा 6, 2, 2 जा 4, and 2 यह हो गए, तो 2, और 4, 6, और 6, 12, और hydrogen कितने हैं, 4, 4 hydrogen, इस प्रकार से समीकरण हम balance कर लेते हैं, आयन, electron, विधी के द्वारा, आक्सीकरण संख्या विधी के द्वारा, समीकरण संतुलित कैसे करते हैं, उसके बारे में जानकारी दे हैं, तो इसमें हमें सबसे पहले आना चाहिए कि आपको सी seminar संख्या विधी के द्वारा, सब्सक्रता है, उससी के द्वारा अब को बूल्स भी उताते चलते हैं, जैसे मादी चींग लिखा ए, C U plus HNO3 is equal to C U NO3 का whole twine plus NO2 plus H2O अब बोलता है कि इस समीकरण को आक्सीकरण संख्याविदी के द्वारा संतुलिट कीजिए तो इसमें समसे पहला लियम जो होता है तो ये कहता है कि हमें जो भी समीकरण दे रखता है तो उस समीकरण में प्रतेक तर्ट की आक्सीडेसल नंबर हम नोट कर देते हैं उसी तत्तों के ऊपर नोट कर देंगे कि जिस तत्तों की अगर निकालेंगे तो इसकी आपकी माइनस टू तो माइनस सेक्स हो जाएगी तो कुल मिला करके नाइट्रोजन की यहां पर क्या जाएगी प्लस की फाइब अब हम काउपर इहर आजाते हैं तो काउपर की आपसीडेसल नंबर निकालेंगे तो यहां नाइट्रेट आयां जो होता है आपका उसकी माइनस बन होती है तो माइनस बन की अधार पर इसकी कितनी हो जाएगी प्लस की दो इसके बाद देखें तो जैसे लिखाया है तो नाइट्रोजन की निकालेंगे तो यहां पर हो जाएगी इसकी प्लस की फोर तो कुल मिला करके हम जो मुख मुख तक्त्त होते हैं उनकी आपसीडेसल नंबर हम प्रतेग तक्त्त के ऊपर नोट कर देते हैं तो इस आपसीडे संठया लोट करने के पंशार अब क्या करते हैं के दो समीगमान बना पर देते हैं कौन-कौन से उन में आप डारेक्टिष दीदे देखते हैं कि आकसीडेसल कहा रहा है और रेडक्व तो यहां पर copper की 0 से क्या हो रही है plus 2 तो यह अविक्रिया किस प्रकार की हो गई oxygen की और यहां पर plus 5 से plus 4 अठाद कमी हो रही है तो यह क्या हो गई आपकी अविक्रिया reduction की और इनी दो अविक्रियाओं को हम सीदे नीचे लिख देते हैं तो यह आपकी बनेगी Cu is equal to Cu NO3 का whole twice और दूसरी बनेगी HNO3 is equal to NO2 यह दो रही है यह आपकी अविक्रियाओं किसकी है oxidation की और यह अविक्रियाओं किसकी है reduction की अब हम तो पहला नियम यह है कि सरप्रथाम प्रते तत्यक्रियाओं कि इसकी zero की zero से plus two हुई और इसकी plus five से plus two हुई है अब क्या करते हैं इसमें क्या करते हैं कि एक चीज हमें यान रखना होता है आयनि-देक आभ में पहले परमाणू करते हैं लेकिन इस विधी में प्रमाणू शमसे बाद में बराबर करेंगे तो अब हम इसमें देखते हैं कि आक्सीकण संख्या में कितने की ब्रद्धी भी है और कितने की कमी हुई है तो अगर हम देखें तो यहाँ पर 0 से प्लस 2 हो रही है और यहाँ पर प्लस 5 से प्लस 4 अर्था कमी हो रही है एक की और व्रद्धी हो रही है दो की तो अब हम ऐसी संख्या का गुणा कराते हैं कि जिससे जो आक्सीकण इन तक्तों में आक्सीकण संख्या में जो कमी और व्रद्धी हो रही है वो बरावर हो जाए तो इसके वी हमें कुछ नहीं देखना है पस एक चीज याद रखना है कि जितने की कमी हो रही हो तो उसकी जितने संख्या की कमी हो रही है उतने का गुणा आपसीरेशन में और जितने की ब्रद्धी हो रही है उतने का गुणा रिडक्शन वाली रियक्शन में हम करा दें तो आपकी आपसीरेशन संख्या में कमी और प्रद्धी जो होती है वो बैलेंस हो जाएगी तो अब यहां पर दो की प्रद्धी हो रही है तो इसमें हम गुणा करा दें दो का यहां पर कमी हो रही है तो आपसी रेशन दी एक्षान यह है तो इसमें हम गुणा एक करा दें इसके बाद समीकर लिख दें तो यह क्या बने हम इन दोनों समीकरणों को जोड़ देंगे जब जोड़ देंगे तो आप भी बनेंगी Cu plus 2 HNO3 is equal to Cu NO3 का whole twice plus 2 NO2 यह समीकरण आपके निकल के आया तो अब हम क्या करते हैं अभी ऐसा कि हमने बताया था कि इसमें सबसे लाश्ट में क्या करते हैं पर्माणों बराबर करते हैं तो पर्माणों बराबर करने के लिए क्या करेंगे अब देखिए यहां पर और एक कॉपर है यहां भी एक कॉपर यह परमाणू बराबर है अब हम किस पर जाए नाइट्रोजन पर बाकि जो सेल नियम होते हैं जैसा कि हमने आयन एलेक्टरान वीडियो में आपको बताया था तो अब वहीं सारे नियम यहां पर फालू करेंगे कि परमाणू बराबर करे तो अब यहां पर नाइट्रोजन कितने हैं दो और यहां पर कितने हैं दो नाइट्रोजन यह हो गए और दो यह चार यहां भी चार होने चाहिए तो हम सीज़े कर देते हैं 4 यह एन ओ तरी अर्थाद c u plus 4 h i no 3 is equal to तो यह तो same है प्लस इसको भी लिख दें 2 यह no 2 तो आपके नाइट्रोजन बराबर अब हम oxygen पर देखें तो यहां पर कितने होगा है 4 फ्रीजा 12 oxygen है यहां पर कितने है 2 3 जा 6 और 2 2 जा 4 या नि 6 और 4 कितने हुए 10 कमी कितने की हुई 2 की तो जब दो और आख् तो oxygen परवाण को बराबर करने के लिए उतने ही H2O जोड़ देते हैं तो हमने 2H2O जोड़ दिया और जैसे ही यह एक ध्यान रखिएगा बहुत अच्छी चीज है कि जैसे ही हम आप oxygen बराबर करेंगे संप्लित करते हैं अब कोई भी reaction हो कितनी भी बड़ी हो या चोटी हो तो उसमे आपसी कर संख्या विदी द्वारा संप्लित करना हो या आयनले प्राण विदी द्वारा संप्लित करना हो तो यह चोटे से नियम है इनको अगर follow करें बहुत ही आसानी से स्रवजविधी में आपके समिकड़ बैलेंस हो जाएंगे तो यह वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताईएगा कमेंट्स करके और विद्ट नेश्ट वीडियो जो भी आपको डिबांड हो जायते हो कि इस पर वीडियो एक दिया जाए तो हमें कमेंट्स करके जरूर बताईए थैंक्यू